जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे, परिवार के साथ खुश होंगे। तो दोस्तों, IRCTC का शानदार टूर पैकेज चार धाम यात्रा का, जिसमें Badrinath, गंगोत्री, Kedarnath, यमुनोत्री कवर किए जाएंगे। इनके आसपास के जो भी दर्शनीय स्थल होंगे वो भी कवर किए जाएंगे। IRCTC की इस शानदार पैकेज के बारे में विस्तार से पूरी जानकारी देने वाले हैं। और यह पैकेज 1 अक्टूबर 2023 को जाने वाला है। पैकेज की कीमत क्या रहेगी पर पर्सन और पर बच्चा, क्या क्या इसमें आपको सुविधा दी जाएंगी और क्या क्या नहीं दी जाएंगी। और यह 11 रातें 12 दिन का ये पूरा टूर होगा। और इस पैकेज में आप कहाँ से शामिल हो सकते हैं, तो यानी कि इस पैकेज में आपके क्या शामिल रहेगा, क्या शामिल नहीं होगा, इस पैकेज को आप कैसे बुक कर सकते हैं। कहने का मतलब है कि आप चार धाम की यात्रा करना चाहते हैं तो आपको ऐसा टूर मिल जाएगा कि आप बस बैठ जाएंगे और वापस आ जाएंगे, कुछ भी आपको करना नहीं होगा। तो यानी कि संपूर्ण जानकारी हम इस पैकेज की देने वाले हैं, तो आप वीडियो को पूरा देखें। और दोस्तों, आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को प्रेस जरूर करें ताकि आपको इसी प्रकार की धार्मिक यात्रा और पर्यटन यात्रा संबंधित जानकारी मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले पैकेज का नाम, पैकेज के बारे में जान लेते हैं। तो शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं यात्रा पैकेज का नाम है चार धाम यात्रा एक्स दिल्ली। पैकेज का कोड आप देख पा रहे हैं NDH24। Origin शहर है दिल्ली, यानी कि दिल्ली से यह यात्रा पैकेज जा रहा है। अपकमिंग डेट है 1 अक्टूबर 2023 और हम आपको बता दें यह 1 सितंबर और 15 सितंबर को यह टूर जा चुका है। और इसमें कवर किए जाएंगे Badrinath, गंगोत्री, Kedarnath और यमुनोत्री और इनके आसपास के दर्शनीय जो मंदिर स्थल हैं वो भी घुमाए जाएंगे आपको। और इस यात्रा की अवधि रहेगी 11 रातें और 12 दिन। तो चलिए विस्तार से समझ लेते हैं। IRCTC ने वर्ष 2023 में चारधाम यात्रा के शुभारंभ की गर्वपूर्ण घोषणा की है। उत्तराखंड में चार पवित्र मंदिर हैं जो हिंदू देवी देवताओं और भारत की पवित्र नदियों को समर्पित हैं। ये चार मंदिर गढ़वाल क्षेत्र के भीतर स्थित हैं और इन्हें सामूहिक रूप से हिमालय चारधाम के रूप में जाना जाता है, जिसमें Kedarnath, Badrinath, यमुनोत्री और गंगोत्री शामिल है। पूरे भारत और विदेशों से तीर्थयात्री हर साल इन मंदिरों के खुलने का इंतजार करते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है, 1 मई 2023 में चारधाम की यात्रा शुरू हो चुकी है। ऐसा माना जाता है कि प्रत्येक हिंदू को जीवन में कम से कम एक बार तीर्थ स्थलों पर विराजमान देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए चारधाम की यात्रा करनी चाहिए। यात्रा पैकेज की डिटेल है। यात्रा पैकेज का नाम है चारधाम यात्रा और इसका ओरिजिन शहर यानी कि जिस शहर से ये जा रही है दिल्ली है। और इसमें कवर किए जाएंगे Kedarnath, Badrinath, यमुनोत्री और गंगोत्री। ट्रैवलिंग मोड यानी कि यात्रा का मोड रहेगा, आप सड़क द्वारा जाएंगे, यानी कि आपको बाई कार या बाई बस ले जाया जाएगा। और प्रकार रहेगा डीलक्स, यानी कि आपको कार से ले जाएंगे या बस से ले जाएंगे तो वो डीलक्स कैटेगरी की होगी। और समूह का आकार और प्रस्थान तिथि आप देख पा रहे हैं 1 सितंबर, 15 सितंबर और 1 अक्टूबर। तो 1 सितंबर और 15 सितंबर का टूर जा चुका, अब 1 अक्टूबर का समय है, आप उसमें जा सकते हैं।
तो यात्रा कार्यक्रम इस प्रकार रहेगा। पहले दिन दिल्ली से हरिद्वार जो कि 205 किलोमीटर है, 6 से 7 घंटे लगेंगे आपको, जो कि IRCTC रेल यात्री निवास बिल्डिंग अजमेरी गेट साइड पर सुबह 9 बजे आपको रिपोर्ट करना हुआ। दिल्ली में IRCTC प्रतिनिधि द्वारा मिलें और अभिवादन करें। सड़क मार्ग से आप हरिद्वार के लिए आगे बढ़ेंगे। रास्ते में दोपहर का भोजन आपको आपके खुद के खर्चे पर करना हुआ। आप हरिद्वार आ जाएंगे, चेक इन करेंगे, रात्रि भोजन और रात्रि विश्राम आप हरिद्वार में करेंगे, आपको रात का भोजन दिया जाएगा। तो यात्रा का आपका पहला दिन समाप्त हो जाएगा। दूसरा दिन हरिद्वार में शुरू होगा आपका हरिद्वार से बड़कोट के लिए, जो कि 200 किलोमीटर है, 8 से 9 घंटे लगेंगे। तो सुबह आप नाश्ते के बाद होटल से चेकआउट करेंगे और बड़कोट के लिए प्रस्थान करेंगे। शाम को आप बड़कोट पहुंच जाएंगे और होटल में चेक इन करेंगे और रात का भोजन आपको दिया जाएगा और रात आप बरकोट में गुजारेंगे। इस प्रकार से आपकी यात्रा का दूसरा दिन भी समाप्त हो जाएगा। अब यात्रा का तीसरा दिन शुरू हुआ आपका बरकोट से जानकी चट्टी, जानकी चट्टी से यमुनोत्री, वापसी में यमुनोत्री से जानकी चट्टी, जानकी चट्टी से बरकोट। यह है चालीस चालीस किलोमीटर का आपका ड्राइव किया कराया जाएगा, यानी कि आपको ले जाया जाएगा और फिर छः छः किलोमीटर की आप ट्रैकिंग करेंगे इधर से भी और उधर से भी, जिसमें कि आपके 9 से 10 घंटे लग जाएंगे। यानी कि सुबह सुबह आप यमुनोत्री मंदिर के दर्शन के लिए जानकी चट्टी की ओर जाएंगे और फिर यमुनोत्री के आधार बिंदु जानकी चट्टी पर पहुँचने पर आप पौनी और पालकी की सेवाएँ ले सकते हैं, बुक कर सकते हैं और यह आपको आपके खर्चे पर करना होगा। यदि आप पर्याप्त रूप से फिट हैं तो आप ट्रैकिंग भी कर सकते हैं। यह काफ़ी कठिन ट्रैक है। यमुनोत्री आगमन पर देवी यमुना के पवित्र मंदिर जो कि 3120 मीटर की ऊंचाई पर है, उसके दर्शन करेंगे। वर्तमान मंदिर का निर्माण 19वीं शताब्दी में जयपुर की महारानी गुलेरिया देवी द्वारा कराया गया था। मंदिर के चारों ओर प्राकृतिक गर्म पानी के झरने तीर्थयात्रियों के लिए मुख्य आकर्षण हैं। पूजा दर्शन के बाद आप जानकी चट्टी की ओर वापसी की यात्रा और रात भर रुकने के लिए वापस बरकोट के लिए प्रस्थान करेंगे। रात का भोजन आपको दिया जाएगा और रात्रि विश्राम करेंगे। इस प्रकार से आपकी यात्रा का तीसरा दिन भी समाप्त हो जाएगा। आपकी यात्रा का चौथा दिन बरकोट से उत्तरकाशी जो कि 100 किलोमीटर लगभग पड़ता है, उसमें 5 से 6 घंटे का समय लग जाएगा। तो सुबह आप चौथे दिन में नाश्ते के साथ आप होटल से चेकआउट करेंगे और उत्तरकाशी के लिए आपको ले जाया जाएगा। रास्ते में ब्रह्मखाल के पास प्रकटेश्वर महादेव मंदिर के दर्शन करेंगे। उत्तरकाशी जो कि ग्यारह सौ अट्ठावन मीटर की ऊंचाई पर है, पहुंचने पर आप होटल में चेक इन करेंगे। शाम को काशी विश्वनाथ मंदिर के दर्शन करेंगे। उत्तरकाशी में आप रात्रि विश्राम करेंगे। रात का भोजन आपको दिया जाएगा। इस प्रकार से आपकी यात्रा का चौथा दिन समाप्त हो जाएगा। आपकी यात्रा का पांचवा दिन उत्तरकाशी से गंगोत्री और वापस गंगोत्री से उत्तरकाशी जो कि सौ सौ किलोमीटर का है, जिसमें 11 से 12 घंटे लगेंगे। तो सुबह आप 5 बजे आपकी यात्रा के पाँचवें दिन आप गंगोत्री मंदिर के दर्शन के लिए निकलेंगे। नाश्ता पैक किया जाएगा आपको। भागीरथी नदी के साथ साथ गंगोत्री की यात्रा एक अद्भुत यात्रा बन जाती है। खूबसूरत घाटियाँ, छोटी नदियाँ, झरने, स्थानीय गांव यहाँ देखने लायक है। गंगोत्री मंदिर 3050 मीटर की ऊंचाई पर है। आप देवी गंगा माई के पवित्र मंदिर के में जाएंगे, उनके दर्शन करेंगे, पूजा अर्चन करेंगे। गंगोत्री का वर्तमान मंदिर 18वीं शताब्दी में गोरखा कमांडर अमर सिंह थापा द्वारा बनवाया गया था। यात्रा के बाद रात्रि विश्राम के लिए उत्तरकाशी की आप वापसी करेंगे। रात में आपको भोजन दिया जाएगा और रात्रि विश्राम आप करेंगे। तो इस प्रकार से आपकी यात्रा का पाँचवें दिन समाप्त हो जाएगा। आपकी यात्रा का छठा दिन उत्तरकाशी से गुप्तकाशी और सीतापुर, जो कि 250 और 290 किलोमीटर है, जिसमें 10 से 11 घंटे लग जाएंगे। तो आप छठवें दिन यात्रा के सुबह नाश्ते के बाद होटल से चेकआउट करेंगे और गुप्तकाशी सीतापुर के लिए प्रस्थान करेंगे। शाम को आप गुप्तकाशी या सीतापुर आगमन पर होटल में चेक इन करेंगे, रात्रि भोजन करेंगे और रात्रि विश्राम करेंगे। इस प्रकार से आपकी यात्रा का छठा दिन समाप्त हो जाएगा। आपकी यात्रा का सातवां दिन कुछ इस प्रकार शुरू हुआ। गुप्तकाशी या सीतापुर से आपको Kedarnath ले जाया जाएगा, जो कि 35 किलोमीटर है। फिर से आप ट्रैकिंग करेंगे 16 किलोमीटर के लगभग, तो इसमें 8 से 9 घंटे लगेंगे। तो आप सातवें दिन यात्रा के सुबह 4 बजे होटल से चेकआउट करेंगे और Kedarnath यात्रा के लिए यहाँ से पौनी और पालकी सेवाओं की बुकिंग या स्वयं की लागत के आधार पर आप आरक्षण काउंटर सोनप्रयाग के लिए आगे बढ़ेंगे। और पौनी और पालकी की बुकिंग के बाद आप Kedarnath के आधार बिंदु गौरीकुंड तक पहुंचने के लिए स्थानीय शटल टैक्सी सेवा सेवा यानी कि स्वयं की लागत में ले सकते हैं। यहीं से शुरू होगा आपकी ट्रैकिंग का रूट। आप Kedarnath पहुंचने पर धर्मशाला में चेक इन करें, तरोताज़ा होंगे। होने के बाद शाम को आप आरती करें, आरती दर्शन में शामिल होंगे, Kedarnath मंदिर जाएंगे, रात्रि विश्राम Kedarnath में करेंगे, रात का खाना आपको दिया जाएगा और आपकी यात्रा का सातवां दिन Kedarnath में ख़त्म हो जाएगा। आपकी यात्रा का आठवां दिन कुछ इस प्रकार। Kedarnath से आप गौरीकुंड जाएंगे, गौरीकुंड से सीतापुर या गुप्तकाशी, जिसमें आपको पता है कि Kedarnath की ट्रैकिंग 16 किलोमीटर है और ड्राइविंग 35 किलोमीटर, इसमें 6 से 7 घंटे आपके लग जाएंगे। यानी कि आप सुबह 8 बजे दिन Kedarnath में 5 बजे उठेंगे और पूजा दर्शन अभिषेक के लिए Kedarnath मंदिर फिर से जाएंगे और भगवान शिव के 12वें ज्योतिर्लिंग में से एक 11वां ज्योतिर्लिंग Kedarnath में स्थित है। Kedarnath के प्राचीन मंदिर का निर्माण पांडवों द्वारा कराया गया था और 7वीं शताब्दी में जगत गुरु शंकराचार्य द्वारा इसका जीर्णोद्धार किया गया। नाश्ते के बाद आप होटल से चेकआउट करेंगे और गौरीकुंड तक 16 किलोमीटर की पैदल यात्रा करेंगे। गौरीकुंड पहुंचने पर सोनप्रयाग, जो कि स्वयं की लागत से पिकअप जो टैक्सी मिलेगी होटल तक आप आ जाएं और उसके बाद आप टैक्सी से सीतापुर या गुप्तकाशी आ जाएंगे। रात्रि विश्राम आप वहीं करेंगे, वहाँ पे आपको रात का भोजन दिया जाएगा और इस प्रकार से आपकी यात्रा का आठवां दिन समाप्त हो जाएगा। आपकी यात्रा का नौवां दिन कुछ इस प्रकार रहने वाला है। गुप्तकाशी सीतापुर से आप Badrinath जाएंगे, जो कि 220 से 250 किलोमीटर है, जिसमें 9 से 10 घंटे लगेंगे। तो आपकी यात्रा के नौवें दिन में सुबह आप जल्दी उठेंगे, नाश्ता करने के बाद आप Badrinath के लिए जाएंगे। रास्ते में जोशीमठ में नरसिंह स्वामी मंदिर के आप दर्शन करेंगे। शाम को Badrinath, जो कि 3400 मीटर की ऊंचाई पर है, पर आगमन हो जाएगा आपका। तरोताज़ा आप होटल में हो जाएंगे होने के बाद आप Badrinath मंदिर के दर्शन करने के लिए जाएंगे और दर्शन से दर्शन करके वापस आप होटल में आ जाएंगे। रात्रि भोजन आपको Badrinath में दिया जाएगा और रात्रि विश्राम आप Badrinath में करेंगे। इस प्रकार से आपकी यात्रा का नौवां दिन समाप्त हो जाएगा। अब आपकी यात्रा का दसवां दिन कुछ इस प्रकार रहेगा। Badrinath से बिराही या रुद्रप्रयाग या श्रीनगर, जो कि 140 से 200 किलोमीटर पड़ता है, जिसमें 5 से 8 घंटे लगेंगे। तो आपकी यात्रा का दसवां दिन सुबह आप 4 बजे जगेंगे और अभिषेक या दर्शन करने के लिए Badrinath मंदिर फिर जाएंगे आप। Badrinath का वर्तमान मंदिर सत सातवीं शताब्दी के दौरान आदि गुरु शंकराचार्य द्वारा बनाया गया था। भगवान विष्णु के मुख्य मूर्ति काले पत्थर से बनी है, जिसे सालेग्राम कहा जाता है। Badrinath मंदिर की यात्रा से पहले व्यक्ति को मंदिर के बाहर स्थित प्राकृतिक गर्म पानी के झरने तप्त कुंड में पवित्र स्नान करना चाहिए। मंदिर में दर्शन के बाद मंदिर के बाहर ब्रह्म कपाल के पास पूजा तर्पण भी करें। करने के बाद आप होटल में आएंगे, नाश्ता करेंगे, चेकआउट करेंगे। उसके बाद आप भारत तिब्बत सीमा पर स्थित भारत के आखिरी गांव गांव माणा गांव तक आपको ले जाया जाएगा। वहां पर आप गणेश गुफा, व्यास गुफा, भीमपुल, सरस्वती नदी का दौरा करेंगे और उसके बाद रात्रि में विश्राम के लिए आप जो है आ जाएंगे और रुद्रप्रयाग आ जाएंगे। वहाँ पे आपको रात्रि का भोजन दिया जाएगा और रात्रि विश्राम करेंगे। इस प्रकार से आपकी यात्रा का दसवां दिन समाप्त हो जाएगा। आपकी यात्रा का ग्यारहवां दिन कुछ इस प्रकार रहेगा। बिराही, रुद्रप्रयाग या श्रीनगर से हरिद्वार, जो कि 200 से 120 किलोमीटर है, जिसमें आठ से पाँच घंटे लगेंगे। तो आपका ग्यारहवां दिन शुरू होगा और सुबह जल्दी उठकर नाश्ता करेंगे। आप रुद्रप्रयाग से निकलेंगे और हरिद्वार के लिए प्रस्थान करेंगे। आप हरिद्वार में आगमन पर आप फ्री टाइम रहेंगे तो आप जो है हरिद्वार घूम सकते हैं खाली समय में और शाम को आप गंगा आरती का आनंद भी ले सकते हैं। रात का खाना आपको हरिद्वार में मिलेगा। हरिद्वार की होटल में आप रात्रि विश्राम करेंगे। इस प्रकार से आपकी यात्रा का ग्यारहवां दिन समाप्त हो जाएगा। आपकी यात्रा का बारहवां दिन केवल ड्रॉप का रहेगा, यानी कि हरिद्वार से आपको दिल्ली ड्रॉप किया जाएगा, जो कि 205 किलोमीटर है, सात से आठ घंटे लगेंगे। यानी कि आप बारहवें दिन सुबह उठेंगे, नाश्ते के बाद होटल से चेकआउट करेंगे और दिल्ली के लिए आप प्रस्थान करेंगे। रास्ते में आपको दोपहर का भोजन जो कि आप खुद के पैसे से करेंगे और आगमन पर यानी कि आप वापस दिल्ली आ जाएंगे तो IRCTC रेल यात्री निवास पर उतरेंगे आप। चार धाम के चिरस्थायी यादों के साथ आपकी यात्रा का समापन हो जाएगा। उपरोक्त यात्रा कार्यक्रम केवल सांकेतिक है। IRCTC और हैंडलिंग एजेंट परिचालन समस्या स्थानीय परिस्थितियों के मद्देनजर बदलाव कर सकते हैं। आपकी यात्रा पैकेज में शामिल रहेगा ग्यारह रातें और बारह दिन। होटल की सूची अभी हम आपको बताएंगे, उन होटलों में आपका आवास रहेगा। समूह के आकार के अनुसार पूरे दौरे के लिए आपको आरामदायक एसी टेम्पो या ट्रैवलर दिया जाएगा। हरिद्वार और वापस तक ये जो है ट्रैवलर रहेगा। यात्रा कार्यक्रम के अनुसार नाश्ता और रात का खाना आपको दिया जाएगा। दोपहर का भोजन आपको आपके पैसे से करना है। सभी सरकारी जीएसटी सहित कर सारे लागू रहेंगे। एसी पैकेज में प्रतिदिन एक लीटर पानी की बोतल आपको दी जाएगी, बाकी पानी आप अपने पैसे से लें। बीमा रहेगा इसमें। तो ये सारी चीज़ आपकी इंक्लूड रहेंगी आपके पैकेज में, जो आप पैकेज की कीमत देंगे उसमें। अब जो आपके पैकेज में इंक्लूड नहीं है, यानी कि आपकी यात्रा पैकेज में शामिल नहीं है, जो आपको आपके पैसे से करना वो अब आपको बता देते हैं मोटे मोटे तौर पर, बाकी आप देखें।
पैकेज में ये शामिल नहीं है, जैसे कि हेलीकॉप्टर आप लेते हैं, कोई शटल सेवा करते हैं, पोनी करते हैं, घोड़ा करते हैं, तो ये सारी चीज़ें आप करेंगे वो आपके इसमें शामिल नहीं रहेगा। आप आपके घर से दिल्ली तक जाएंगे, दिल्ली से वापस जाएंगे, ये भी इसमें शामिल नहीं रहेगा। जो इसमें बताया गया कि आपको सुबह का नाश्ता और रात का भोजन दिया जाएगा, लंच आपको आपके पैसे से करना होगा। और इसके अलावा भी आप कुछ अलग से कोई काम करते हैं जो आपकी यात्रा पैकेज में शामिल नहीं है तो वो आपको पैसे उसके दिए जाएंगे। और यदि मान लीजिए यात्रा के समय कोई प्राकृतिक आपदा हो जाती है, जैसे भूस्खलन, सड़क अवरोध, राजनीतिक गड़बड़ी, हड़ताल आदि कारण उत्पन्न होने वाली कोई भी दिक्कत आती है, उसमें जो पैसा लगता है वो भी ग्राहक को ही देना होगा। बाकी आप देख सकते हैं ये आपकी यात्रा पैकेज में शामिल नहीं है। ये आप देख सकते हैं होटल की सूची है जहाँ पर आपको रुकाया जाएगा, उनके नाम दे रखे हैं, होटल रिजेंटा, ऑर्कोस या गॉडविन या रेनेस्ट द मंत्रा या इसके समकक्ष हरिद्वार ऋषिकेश में। अब आपको खारसील या बारकोट में रिजॉर्ट शिविर निर्माण या ऋग्वेद रिजॉर्ट पर आपको रुकाया जाएगा। उत्तर काशी में आपको शिवलिंग कॉम्प्लेक्स होटल या साक्षी होटल में रुकाया जाएगा। गुप्त काशी, सीतापुर या फाटा में आपको शिविर निर्माण या केदार रिवर रिट्रीट या इसके समकक्ष होटल में आपको रुकाया जाएगा। Badrinath या गोविंद घाट पे आपको होटल योगा या इसके समकक्ष आपको रुकाया जाएगा। Kedarnath, श्रीनगर, बिराही या रुद्रप्रयाग में आप रुकेंगे तो आपको मोनाज मोनाल रिजॉर्ट या तपोवन रिजॉर्ट या होटल में आपको रुकाया जाएगा। होटलों की सूची के बाद अब आप ये टर्म और कंडीशन नियम है वो और आप देख लें। चलिए चलिए अब पैकेज की कीमत जान लेते हैं कि प्रति व्यक्ति कितनी कीमत आपको इस पैकेज में चुकानी होगी। आप देख सकते हैं यदि आप सिंगल ऑक्यूपेंसी का इस्तेमाल करते हैं, आप सिंगल जाते हैं तो इक्यासी हज़ार एक सौ बीस रुपये आपको चुकाने होंगे। और यदि आप शेयरिंग में यानी कि डबल ऑक्यूपेंसी दो लोगों के साथ में करते हैं तो पचास हज़ार पाँच सौ साठ रुपये। और यदि आप ट्रिपल शेयरिंग यानी ट्रिपल ऑक्यूपेंसी करते हैं, तीन लोगों के साथ में करते हैं तो चवालीस हज़ार सात सौ नब्बे रुपये आपको इसकी कीमत पड़ेगी आपको, यानी पर पर्सन की। अब बच्चे की बात करें, बच्चा यदि पाँच से ग्यारह साल का है और बिस्तर चाहिए उसको तो सत्ताईस हज़ार पाँच सौ। वहीं यदि बच्चा पाँच से ग्यारह साल का बिस्तर नहीं चाहिए तो उसके अठारह हज़ार दो सौ सत्तर रुपये चुकाने होंगे। यानी कि प्रति व्यक्ति खर्चा भी हमने बता दिया इस पैकेज का और प्रति बच्चा बिस्तर और बिस्तर नहीं के साथ। चलिए अब जान लेते हैं कि इस टूर पैकेज को कैसे आप बुक कर सकते हैं, इसकी और की क्या क्या जानकारी ले सकते हैं आप।
तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं ये जोन है, north zone, Chandigarh regional office है, लखनऊ है, जयपुर है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके लिए phone number, telephone number, email ID, fax और वेबसाइट मिल जाएगी। इन पे आप संपर्क करके पूरी डिटेल जान सकते हैं और यात्रा पैकेज बुक कर सकते हैं, आपको टोकन मिल जाएगा। दोस्तों यात्रा पैकेज की जानकारी आपको कैसी लगी, कुछ रह गया हो, कुछ आपके मन में आ रहा हो, हमसे रह गया तो आप कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम उसका कमेंट्स में ही जवाब देंगे। तो दोस्तों आगे भी आपको ऐसे ही यात्रा संबंधित धार्मिक यात्रा हो या पर्यटन यात्रा हो, सबकी जानकारी हम इस चैनल पर देते हैं। तो इसलिए आप हमारे चैनल से जुड़ें, सब्सक्राइब और बेल के आइकन को प्रेस रखें ताकि आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके और जानकारी मिल सके। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।